मराठा आरक्षण पर मझधार में फंसी बीजेपी, नाराज ओबीसी जाति से कैसे बनाएगी संतुलन? MAHARASHTRA की सियासत में मराठा आरक्षण को लेकर काफी लंबे समय से मांग उठती रही है, लेकिन एक बार फिर यह मुद्दा गर्मा गया है। मराठा आरक्षण की लड़ाई लड़ रहे मनोज जरांगे मराठों को कुनबी जाति का प्रमाण पत्र देकर ओबीसी कोटे से आरक्षण देने की मांग पर आमरण अनशन कर रहे हैं। ऐसे में शिंदे सरकार ने मराठा समुदाय को कुनबी जाति के तहत आरक्षण देने की वकालत कर रही है, जिसे लेकर ओबीसी समुदाय विरोध में उतर आया है। मराठों को ओबीसी कोटे से आरक्षण देने का विरोध कर रहे हैं। मराठों के आरक्षण को लेकर बीजेपी शिंदे सरकार सियासी मझधार में फंस गई है। ऐसे में देखना है कि कैसे आरक्षण के मझधार से पार पाती है। मराठा आरक्षण के मुद्दे पर सोमवार देर शाम MAHARASHTRA में हुई सर्वदलीय बैठक में सहमति बन गई है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने आश्वासन दिया है कि अन्य समाज के आरक्षण में बिना छेड़छाड़ किए मराठा आरक्षण लागू किया जाएगा। सीएम एकनाथ शिंदे ने कहा कि मनोज पाटिल के भूख हड़ताल को ध्यान में रखते हुए हम उनसे विनती करते हैं कि वह अपना अनशन वापस लें। मनोज जरांगे पाटिल की सेहत की हमें चिंता है। सर्वदलीय बैठक में सभी ने एक साथ मांग किया है कि सरकार मनोज जरांगे पाटिल की मांग को लेकर काम करे। साथ ही भरोसा दिलाया कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा रद्द किया गया मराठा आरक्षण बहाल किया जाएगा। उन्होंने बताया कि जस्टिस शिंदे समिति मराठा समुदाय के लिए आरक्षण की मांग पर काम कर रही है और राज्य सरकार को कानूनी रूप से इसे लागू करने के लिए कुछ समय चाहिए। चार दशक से चल रही मराठा आरक्षण की मांग। बता दें कि MAHARASHTRA में पिछले चार दशकों से मराठा आरक्षण की मांग चल रही है। इस बीच तमाम पार्टियों की सरकारें आईं और गईं, लेकिन अभी तक किसी ने भी मराठा आरक्षण को अमली जामा नहीं पहनाया। मराठा समुदाय लंबे समय से सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण की मांग कर रहे हैं। तीन दशक पहले मराठा आरक्षण को लेकर पहली बार MAHARASHTRA में आंदोलन हुआ था। यह आंदोलन मठाड़ी लेबर यूनियन के नेता अन्ना साहब पाटिल की अगुवाई में हुआ था। इसके बाद से समय-समय पर मराठा आरक्षण को लेकर आवाज उठती रही और कई बार आंदोलन हिंसक रूप भी अख्तियार कर चुका है। MAHARASHTRA में ज्यादातर समय मराठा समुदाय के मुख्यमंत्रियों के होने के बावजूद कोई हल नहीं निकल सका। पृथ्वीराज चव्हाण सोलह फीसदी आरक्षण के लिए अध्यादेश लेकर आए थे। साल 2014 के चुनाव से पहले तत्कालीन मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चव्हाण ने सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में मराठाओं को 16 फीसदी आरक्षण देने के लिए अध्यादेश लेकर आए थे। लेकिन 2014 में कांग्रेस एनसीपी गठबंधन की सरकार चुनाव हार गई और बीजेपी shivsena की सरकार में देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बने। फडणवीस सरकार में मराठा आरक्षण को लेकर एमजी गायकवाड़ की अध्यक्षता में एक आयोग बना। कमेटी की सिफारिश के आधार पर फडणवीस सरकार ने social and educationally backward class act के विशेष प्रावधानों के तहत मराठाओं को 16 फीसदी आरक्षण दिया, पर बॉम्बे हाई कोर्ट ने सरकारी नौकरियों में 13 फीसदी और शैक्षणिक संस्थानों में 12 फीसदी कर दिया।
फिर साल 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के इस फैसले को पूरी तरह ही रद्द कर दिया। चुनाव से पहले आरक्षण का हल चाहती है शिंदे सरकार। MAHARASHTRA में चुनाव भी दस्तक देने को है और उससे पहले लोकसभा चुनाव भी है। ऐसे में मराठा आरक्षण को लेकर उठी मांग राज्य सरकार के लिए बड़ी चिंता का सबब बन गई है। मराठा आरक्षण को लेकर पिछले दो सप्ताह से आंदोलन चल रहा है और मराठाओं के लिए ओबीसी का दर्जा दिए जाने की मांग कर रहे हैं। इनका कहना है कि सितंबर 1948 तक निजाम का शासन खत्म होने तक मराठाओं को कुनबी जाति में माना जाता था और ये ओबीसी वर्ग में आते थे, इसलिए अब फिर इन्हीं कुनबी जाति का दर्जा दिया जाए और ओबीसी में शामिल किया जाए। राजबिहार कॉलोनी ढंडेरा की क्षतिग्रस्त मुख्य सड़क को लेकर लोगों ने ईओ पर लगाए गंभीर आरोप। ढंडेरा नगर पंचायत क्षेत्र के राजबिहार कॉलोनी के लोग मुख्य सड़क की पुलिया क्षतिग्रस्त होने के कारण परेशान हैं। लोगों का कहना है कि उन्होंने बार बार पुलिया को दुरुस्त कराने की मांग की, लेकिन ईओ संजय राउत ने उनकी एक नहीं सुनी। इसके बाद लोगों ने क्षतिग्रस्त पुलिया के सामने एकत्र होकर प्रदर्शन किया और लापरवाही ईओ के खिलाफ नारेबाजी की। वहीं ईओ संजय रावत ने बताया कि बरसात के समय उक्त सड़क पर बनी पुलिया का एक हिस्सा पानी निकालने के लिए हटाया गया था और साफ सफाई कराई गई थी। आज पुनः क्षतिग्रस्त पुलिया को ठीक कराया गया है, जिससे लोगों को राहत मिलेगी।